सरकार की नई तकनीक से लैस कृषि योजनाओं को किसानों तक पहुंचाना, कृषि क्षेत्र में नए नए शोध ईजाद करना और कृषि शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए चंद्रशेखर आजाद कृषि प्रौद्योगिक विश्वविद्यालय में दिल्ली आईसीएआर के उप महानिदेशक डॉक्टर आनंद कुमार सिंह को कुलपति की कमान सौंपी गई है। कार्यभार संभालने के बाद JMD न्यूज़ संवाददाता सारिका गुप्ता ने कुलपति डॉक्टर आनंद कुमार सिंह से खास बातचीत की। इस दौरान उन्होंने बताया कि किसानों की उत्पादन क्षमता और इनकम के स्रोत को बढ़ाने के लिए कार्य किया जा रहा है। केंद्र सरकार और राज्य सरकार की जानकारी योजनाओं, माफ करिएगा, सरकार की लाभकारी योजनाओं को किसानों तक पहुंचाकर वो उनकी प्राथमिकता है। वहीं सीएसए में ड्रोन टेक्नोलॉजी सिलेबस को शुरू करने पर भी जोर दिया जा रहा है।
दिल्ली आईसीएआर के उप महानिदेशक डॉक्टर आनंद कुमार सिंह को चंद्रशेखर आजाद कृषि विश्वविद्यालय के वीसी का कार्यभार मिल चुका है। अब इनसे हम बातचीत कर लेते हैं। सर, कार्यभार ग्रहण कर चुके हैं, क्या प्राथमिकताएं होने वाली हैं?
हमारी प्राथमिकता यही है कि कैसे यहाँ पे पठन पाठन का कार्यक्रम, शोध का कार्यक्रम, प्रसार का कार्यक्रम प्रभावी ढंग से हो, ताकि जो स्टेक होल्डर, जो अंशधारक हैं वो, वो उसका फ़ायदा उठा सकें और जिन चीज़ों की खेती में, प्रसंस्करण में लगे हुए हैं, समाज को, बाज़ार को एक अच्छे उत्पाद को दें ताकि वो स्वस्थ हो और इस कंडीशन से उन फसलों की खेती की जाए जो कि मिट्टी, पानी और हवा के लिए भी स्वस्थ हो।
किसानों के लिए उत्पादन क्षमता बढ़ाने और इनकम के लिए क्या कुछ नया करने वाले हैं?
हम कोशिश ये कर रहे हैं कि जो परंपरागत शैली रही है खेती में इस क्षेत्र में, इन दो एग्रोक्लाइमेटिक जोन्स में, वहाँ पे हम कोशिश कर रहे हैं कि कैसे विविधीकरण के माध्यम से, हाई वैल्यू क्रॉप्स के माध्यम से महंगी फसलों की खेती को प्रमोट करके, टेक्नोलॉजी दे करके, यहाँ हैंड होल्डिंग करके, तकनीकियों का त्वरित हस्तांतरण करके कैसे हम उनके यहाँ पहुँचें ताकि वो अच्छी तरीके से, सहज तरीके से उन फसलों की खेती कर सकें और एक फसल चक्र को नया आयाम दें, ताकि जो फसल की गहनता, जो अंग्रेजी में क्रॉपिंग इंटेंसिटी कही जाती है, उसको बढ़ाएं और किसानों की आय निश्चित रूप से बढ़नी होगी ही, होती होगी ही।
सर, बहुत सी योजनाएं चलाई जा रही हैं लेकिन किसानों तक नहीं पहुंच पा रही हैं, उनके लिए क्या कुछ करेंगे?
उनके लिए हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि जो भी परंपरागत तरीके की के सिस्टम थे उसमें प्रगाढ़ता लाए जाए, उसकी मॉनिटरिंग किया जाए और उसके लिए समय सीमा तय की जाए। हम उसको समय सीमा तय कर चुके हैं। इसके अलावा हम लोग चाहेंगे कि कैसे आईसीटी टूल्स का प्रयोग किया जाए, कैसे कैसे हम फास्टर मीडिया या कम्युनिकेशन के जो सिस्टम इस समय उपलब्ध हैं, जो कि पहले नहीं होता था, आज है हमारे पास, आईसीटी टूल्स का प्रयोग करके तकनीकी हस्तांतरण को प्रभाविता हम लाएंगे। और हम आते ही जोर दे दिए हैं। उम्मीद है कि जितने भी अंशधारक हैं जो हमसे जुड़े हुए हैं, किसानों को मैं शामिल कर रहा हूं, उनको फ़ायदा निश्चित रूप से जल्दी से जल्दी और मिलेगा।
सर, अभी आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस करी, उसमें बताया कि हमें जितनी ज़रूरत है उससे ज़्यादा ग्रोथ हम कर रहे हैं, फिर भी महंगाई चरम पर है।
अब मैं, हमारे ख्याल से मैं उपयुक्त अधिकारी नहीं हूँ इसके बारे में बताने के लिए। हम लोगों का शिक्षा, शोध और प्रसार का कार्यक्रम है, किसानों को मदद करना, तकनीकी मदद करना है। इसलिए हम महँगाई के कई कारण हो सकते हैं। उत्पादन तो अच्छा हो रहा है और जो बाज़ार को चाहिए वो भी उत्पादन यूपी में तो बहुत ही अच्छा हुआ है, उत्तर प्रदेश में तो भाई उत्पादन बहुत ही अच्छा हुआ है। चाहे आप फूड ग्रेन्स का ले लीजिए, चाहे दूसरी कमोडिटीज़ का ले लीजिए, आप तुलना कर लीजिए कई वर्षों पहले से और आज की तारीख में बहुत सफल उत्पादन हुआ है और किसानों की उत्पादन खर्च में घटोतरी यूपी उत्तर प्रदेश में नज़र आ रही है। और आशा है कि जिस तरीके से उत्तर प्रदेश शासन क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन और ढेर अन्य सारी स्कीमें हैं, सारी स्कीमों के बारे में यहाँ तो बता पाना संभव नहीं है, चल रही हैं। हमको लगता है कि उसके परिणाम बाज़ार में दिख रहे हैं, किसानों के पास भी दिख रहे हैं और किसानों में खुशी है। बता रहा हूँ कि जिस तरीके से आ, किसानों को फ़ायदा हुआ है उत्तर प्रदेश में।
सर, सीएसए में प्रोफेसरों की कमी है और उसके साथ साथ अब नया पाठ्यक्रम भी जोड़ा जा रहा है, तो इस पर किस तरीके से कार्य करेंगे?
देखिए, जो हमारे पास टीचर की कमी है इसमें कोई कोई दो राय नहीं है। हम कोशिश कर रहे हैं कि कि नियमानुसार जल्द से जल्द बड़े ही पारदर्शी तरीके से अच्छे से अच्छे अध्यापकों की नियुक्ति की जाए और हम कोशिश करेंगे कि जो बेस्ट ब्रेन अवेलेबल हो, हम उसमें चाहेंगे कि जो टीम सिलेक्शन करेगी वो उस पर ध्यान देगी और वही एक होगा मुद्दा कि ट्रांसपेरेंसी हाईएस्ट डिग्री की हम यहाँ पे स्थापित करेंगे, जो कि मानक भी बनेगा। मैं आपको आज बता देता हूँ कि वो मानक भी बनेगा। Thank you, thank you.
तो ये थे हमारे साथ सीएसए के वीसी आनंद जी, जिनका कहना है कि जितनी भी योजनाएँ चल रही हैं वो किसानों तक पहुंचाई जाएँगी और तकनीकी के साथ इन योजनाओं को धरातल पर उतारा जाएगा। वीडियो जर्नलिस्ट नीरू मिश्रा के साथ सारिका गुप्ता, JMD न्यूज़।